कुत्ते ने गाय को काटा और कुछ दिन बाद गाय की हो गई मौत। गाय से निकली हुई दूध को मिठाई के रूप में या फिर ग्रामीणों को वो दूध बांट दिया गया है। कुछ दिन बाद उस गाय की जो है मौत हो गई। मौत की जानकारी जैसे ही गांव वाले को हुआ, उन्होंने वो दहशत में आ गए और अपने आप को, अपनी जान को बचाने के लिए गांव के लोग जो है वैक्सीनेशन के लिए पहुंच गए स्वास्थ्य विभाग। धीरे धीरे जानकारी ये सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचा, गांव में पहुंचा, प्रशासन के पास पहुंचा कि आखिर क्या हो गया है। तो पूरी जानकारी इस प्रकार है। इससे पहले हम आपको जानकारी दें, इससे पहले हम आपको कुछ बताना चाहते हैं कि किस तरह से एक गाय की मौत हो गई और उस गाय की मिठाई या उस गाय के दूध पीने वाले लोग कितने दहशत में हैं और पूरे गांव के लोग निकल पड़े हैं वैक्सीनेशन के लिए, ताकि वो अपनी जान को सुरक्षित रख सके, अपने आप को बचा सके। लेकिन प्रशासन यहाँ पर रुकी नहीं, प्रशासन ने लोगों के लिए कैंप लगा दिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के जो जिला है पखांजूर की बात कर रहे हैं। पखांजूर में आ, कल की ये जो घटना है जिस पर सिटी डॉग जो है गाय को काट दी, गाय के काटने से डॉगी को सिटी डॉग के काटने से जो गाय की मौत हो गई है। आइए पूरी बात को समझते हैं कि पूरी मामला क्या है, विस्तार से इस पूरी बात को समझते हैं। लेकिन आप समझ सकते हैं कि रेबीज अगर नहीं लगाए तो क्या हो सकता है। पखांजूर क्षेत्र के विवेकानंद नगर ग्राम पंचायत के गांव पीवी चार में दो दुधारू गाय को पागल कुत्ते ने काट लिया। दो माह बाद उनकी मौत हो गई। मौत होने के बाद ग्रामीणों को गाय को कुत्ते के काटे जाने की जानकारी हुई। पशु मालिक ने कुत्ते के काटने के बाद भी गाय के दूध को गांव में होने वाली पूजा में मिठाई व दूध बेचते रहे। इसकी मिठाई बनाकर पूरे ग्रामीणों को बांटी गई थी। इसके बाद पशुपालकों ने अपने बचाव के लिए गोपनीय तरीके से अस्पताल पहुंचकर रेबीज का इंजेक्शन लगवा दिए। जी हाँ, जो मौत का जो डर है, अपनी जान की फिक्र हर किसी को होती है। उन्होंने जाकर रेबीज का इंजेक्शन चुपके से लगा लिए, लेकिन इनकी जानकारी ग्रामीणों को हो गई। ग्रामीणों ने भी अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए वो भी अस्पताल की ओर पहुंच गए और रेबीज़ का इंजेक्शन लगाना शुरू कर दिया। अब इसकी खबर लगने के बाद जो बीते दिन यानी कि गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग द्वारा गांव में ही एक कैंप लगाकर लोगों को जो है रेबीज़ की इंजेक्शन लगाई जा रही है ताकि लोग सुरक्षित रहे। जिस तरह से पागल कुत्ते ने गाय को काटा था और का, गाय काट डॉगी के काटने की वजह से गाय की मौत हो गई, उससे गांव के लोगों में भारी दहशत है। आप देख सकते हैं दहशत का नज़ारा भी किस तरह से है। स्वास्थ्य केंद्र, हालांकि डॉग किसी भी कुत्ते के काटने से कोई बीमारी तो नहीं होती, लेकिन रेबीज वायरस न फैले, इसलिए ये सुरक्षा के दृष्टिकोण से सारे लोगों के, गांव के लोगों को जो है वैक्सीनेशन लगाई जा रही है। अभी भी वैक्सीनेशन जारी है। ग्रामीणों ने बताया है कि गुरुवार को स्वास्थ्य टीम के साथ वैक्सीनेशन लगाया गया है। ग्रामीणों ने बताया कि पिछले माह तीन घरों में सत्यनारायण की पूजा भी हुई है। बंगाली समाज द्वारा पूजा में मुख्य रूप से चीनी का चीनी का प्रसाद बनाया जाता है। इसमें कच्चे दूध का उपयोग भी किया जाता है। इसमें लगभग पूरे गांव के लोगों ने प्रसाद ग्रहण किया था।